India Public Khabar के स्टूडियो से आप सभी दर्शकों को सादर नमस्कार। आज से भारतीय सनातन धर्म के अनुसार भारतीय नववर्ष अर्थात विक्रम संवत दो का शुभारंभ हो रहा है। India Public Khabar की ओर से आप सभी को इस सनातन नववर्ष की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। यह नव संवत्सर आप सभी के जीवन में सुख समृद्धि व उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करने वाला हो, ऐसी हम सबकी कामना है। आज इस शुभ अवसर पर प्रकांड विद्वान ज्योतिर्विद श्री लोकेंद्र चतुर्वेदी जी India Public Khabar स्टूडियो में विराजमान हैं। गुरुजी, सर्वप्रथम आपको नव संवत्सर की बहुत बहुत बधाई एवं शुभकामनाएं। गुरुजी, आपका स्टूडियो में स्वागत है।
आप सभी को भी आप सभी को भी नव संवत्सर की हार्दिक शुभकामनाएं।
जी गुरुजी,
धन्यवाद।
नव संवत्सर की गुरुजी परिभाषा क्या है? नव संवत्सर के बारे में थोड़ा सा विस्तार से हम लोगों को बताएं।
ओम नमो नारायणाय। भारतीय सनातन धर्म के अनुसार नव संवत्सर यानी भारतीय नववर्ष का प्रारंभ चैत्र महीने से माना जाता है, क्योंकि सूर्य मेष राशि में चैत्र महीने में संचरण करते हैं या संक्रांति करते हैं या प्रारंभ होते हैं, मेष राशि में इनका प्रारंभ होता है।
जी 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 जी
और ये चैत्र आदि हमारे जो बारह मास है फागुन तक के, इसमें सूर्य मेष राशि से पूरी बारह राशियों में संचरण करते हुए मीन राशि तक आते हैं फागुन के माह तक।
जी जी।
इसलिए ये चैत्र से लेके फागुन तक का जो ये समय होता है, ये कालखंड होता है, ये वर्ष कहलाता है। और यही संवत्सर का आ, कह सकते हैं, यही हमारे संवत्सर का कालखंड होता है
चैत्र, अभी जो चैत्र शुरू होगा इससे अगले वर्ष फागुन तक, तो ये बारह माह हिंदू हिंदू वर्ष के अनुसार बारह माह।
फागुन तक। जी, ये बारह, बिल्कुल सनातन धर्म के अनुसार ये जो बारह माह है इनमें सूर्य जो है बारह राशियों में संचरण करता है।
जी जी जी।
और ये चैत्र माह में मेष राशि,
ये किस राशि से किस राशि से प्रारंभ करता है ये?
ये सूर्य मेष राशि चैत्र में मेष राशि से संचरण करके फागुन में मीन राशि तक संचरण करता है।
अच्छा, मीन राशि बारहवीं राशि है, बारहवीं राशि है।
बिल्कुल बारहवीं राशि है।
अच्छा गुरुजी, इसे विक्रम संवत क्यों कहते हैं?
सनातन धर्म के अनुसार जो है राजा विक्रमादित्य ने शासनकाल में इस जो है संवत्सर का प्रचार किया, या कह सकते हैं इस संवत्सर की व्यवस्था को प्रचलित किया, जो कि विलुप्त प्राय था। तो इसलिए उनके द्वारा उनके शासनकाल में इस संवत्सर का प्रारंभ हुआ। इस संवत्सर कह सकते हैं, इस संवत्सर की प्रथा का प्रारंभ हुआ, इसलिए इसको विक्रम संवत के नाम से भी जाना जाता है।
जी जी जी। हमारे ग्रंथों में तो ये संवत्सर युग क्या है?
जी, भारतीय सनातन धर्म के अनुसार ज्योतिष शास्त्र है। ज्योतिष शास्त्र के अंतर्गत जो है संवत्सर के बारे में बड़ा विस्तार से बताया गया है। इसके अंतर्गत जो है साठ संवत्सर होते हैं, या कह सकते हैं साठ वर्ष का एक संवत्सर युग कहलाता है, जिसमें सभी साठ संवत्सरों के अलग अलग नाम हैं, उनके अलग अलग प्रभाव हैं।
जी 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 जी
और मुख्य रूप से इन साठ संवत्सरों को तीन बराबर कालखंडों में विभाजित किया जाता है।
जी।
जैसे प्रथम बीस वर्ष का जो कालखंड होता है उसे हम ब्राह्म संवत्सर कहते हैं, और उसके उपरांत द्वितीय बीस वर्ष का जो कालखंड है उसे हम विष्णु संवत्सर कहते हैं, और अंतिम जो बीस वर्ष का कालखंड है उसे हम रौद्र संवत्सर कहते हैं।
प्रथम बीस वर्ष ब्रह्म संवत्सर है, फिर बीस वर्ष विष्णु संवत्सर है और अगला बीस वर्ष रौद्र संवत्सर है।
ब्रह्म संवत्सर जी, विष्णु संवत्सर और फिर रौद्र संवत्सर
इन तीनों संवत्सरों में कौन सा संवत्सर ज्यादा मानव जाति के लिए और इस पृथ्वी के लिए ज्यादा शुभकारी होता है?
जी। जी, इसमें जो है मुख्य रूप से विष्णु संवत्सर जो होता है वो मानव जाति के लिए, देश के लिए प्रायः सुखकारी होता है, मानव जाति का विस्तार करने वाला होता है, सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाला होता है।
जी जी। ब्रह्म संवत्सर के बारे में भी गुरु जी कुछ बताएं कि ब्रह्म संवत्सर में क्या प्रभाव पड़ता है?
ब्रह्म संवत्सर वस्तुतः जो है पूर्व के रौद्र संवत्सर के खत्म होते होते ब्रह्म संवत्सर की जो शुरुआत होती है उसमें प्रायः स्थितियां मध्यम प्रकार की होती हैं विश्व की, और चीज़ें सुधर सुधार की तरफ बढ़ रही होती हैं।
जी जी।
इसलिए ब्रह्म संवत्सर मध्यम प्रकार का फल प्रदान करने वाला होता है, जो 20 वर्ष का कालखंड होता है। प्रथम संवत्सर की जो शुरुआत होती है उसमें से 20 वर्ष का प्रथम जो कालखंड होता है उसमें प्राय मध्यम प्रकार का विश्व को परिणाम प्राप्त होता है।
जी। और रौद्र संवत्सर का क्या प्रभाव पड़ता है?
रौद्र संवत्सर जो है विश्व के लिए बड़ा घातक है और ये विनाशकारी प्रवृत्तियों को जागृत करता है।
जी। जी।
इसमें प्रायः अभाव, जन धन की हानि, हिंसा और प्राकृतिक प्रकोप, उत्पात, ये सब घटनाएं रौद्र संवत्सर में होती हैं।
जी। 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 जी।
और रौद्र संवत्सर वस्तुतः आगे आने वाले नए ब्राह्म संवत्सर के शुरुआत का कार्य करता है, उसकी पृष्ठभूमि तैयार करता है।
अच्छा, अगर अगर हम वर्तमान समय में देखें संवत्सर युग के मुताबिक अभी जो है कौन सा वो रौद्र संवत्सर चल रहा है?
जी, अभी रौद्र संवत्सर चल रहा है। जी जी
तो ये जो उथल पुथल और महामारी और युद्ध की स्थितियां और ये जो विश्वव्यापी चीजें चल रही हैं,
जी जी, ये उसी रौद्र संवत्सर के परिणाम है।
रौद्र संवत्सर की वजह से है।
जी।
ग्रहों और राशियों का संवत्सर पर क्या असर पड़ता है गुरु जी?
आ, कह सकते हैं कि ज्योतिष शास्त्र अनुसार जो है ग्रह और राशियां उस वर्ष यानी जो संवत्सर प्रारंभ होता है उस संवत्सर में अपने संचार द्वारा, अपनी युतियों द्वारा, अपनी गतियों द्वारा जो है विश्व पर प्रभाव डालते हैं।
जी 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 जी।
इसलिए संवत्सर जो भी जिस भी कालखंड का संवत्सर है उसमें ग्रहों का विभिन्न राशियों में संचार, उनकी युतियाँ और उनके विभिन्न नक्षत्रों के संचार और उनकी वक्री आदि गतियों के आधार पर विश्व में बहुत सारी शुभ अशुभ घटनाओं का सूत्रपात होता है। इसलिए ग्रह जो है संवत्सर में पूर्ण प्रभाव डालते हैं विश्व पर।
जी जी। इस बार संवत्सर का राजा और मंत्री कौन होगा और इनके कौन कौन से विभाग हैं और इनके स्वामी कौन है, ये संवत्सर पर क्या प्रभाव डालते हैं?
जी, चैत्र शुक्ल पक्ष प्रतिपदा जो कि आज से प्रारंभ हो रहा है, आज शनिवार है।
जी जी जी।
और ज्योतिष शास्त्र अनुसार जो है चैत्र शुक्ल पक्ष प्रतिपदा जिस वार को पड़ती है वह वार का स्वामी जो होता है वो उस संवत्सर का राजा होता है।
जी। राजा होता है।
और मेष संक्रांति जब पड़ती है अर्थात सूर्य जब मेष राशि में संक्रमण करते हैं तब जो है वह जिस दिन होता है वह दिन उस जो है संवत्सर का मंत्री पद पर सुशोभित होता है।
जी। जी।
और इस वर्ष इस संवत्सर में जो है सूर्य की मेष संक्रांति गुरुवार को पड़ रही है, इसलिए गुरु ग्रह इस संवत्सर के मंत्री पद पर सुशोभित है।
जी। तो इस संवत्सर के राजा शनि हैं और गुरु मंत्री हैं।
शनि है, मंत्री है जी। और इनके राजा सहित इनके मंत्रिमंडल में दस विभाग होते हैं।
जी। जी। जी जी जी।
और इन्हीं दस विभागों द्वारा विश्व और भारत देश में होने वाली घटनाओं का सूत्रपात होता है।
ये दस विभाग कौन कौन से हैं गुरु जी?
राजा शनि है और उसके उपरांत जो है मंत्री हैं सस्येश, दुर्गेश, धनेश, रसेश, धान्येश, नीरसेश, फलेश और मेघेश। ये इस प्रकार के दस पद हैं और इनमें जो है विभिन्न संक्रांतियां जो जिस दिन पड़ती हैं उस उस वार के जो स्वामी हैं वो उस उस पद के अधिपति बनते हैं, मंत्री बनते हैं।
तो ये राजा और जो मंत्री हैं उनके अलावा ये जो दस दस मंत्रियों का विभाग है इनका भी हमारे राशियों पे प्रभाव पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। राजा सहित ये दस मंत्री होते हैं, राजा सहित होते हैं, ये दस विभाग होते हैं।
जी जी।
तो इसमें इनका पूरा पूरा योगदान होता है, जिसमें प्रमुख रूप से राजा और मंत्री का विशेष योगदान होता है।
जी जी जी। तो एक नव संवत्सर में जो है हमारे देश की और दुनिया की स्थितियां क्या रहेंगी, इस इसको आप कैसे देखते हैं?
जी जी, भारतीय ये जो नव संवत्सर है इसके राजा शनि है और इस संवत्सर की जो संवत्सर का नामकरण है वो ज्योतिष शास्त्रानुसार राक्षस नाम का ये संवत्सर है जो कि इस रौद्र संवत्सर के अंतर्गत पड़ता है।
जी। जी।
और राक्षस नाम के संवत्सर में शास्त्रानुसार जो है यह संवत्सर विशेष रूप से धान, मूंग आदि फसलों की जो है अल्प उपज करने वाला होता है और जन सामान्य में महंगाई से कष्ट प्रदान करने वाला होता है और कई प्रकार के संक्रामक रोगों का प्रकोप भी बढ़ाने वाला होता है, ज्वर आदि संक्रामक रोगों का प्रकोप भी बढ़ाता है और वर्षा ऋतु में कहीं कहीं अभाव और कहीं कहीं विकट वर्षा का योग भी देता है और शासक वर्ग और जनता को सामान्य सुख की प्राप्ति होती है, इसमें विशेष प्राप्ति नहीं होती और प्रायः सब लोग अपने अपने कार्य में लगे होते हैं।
जी। जी।
लेकिन महंगाई और विशेष रूप से प्राकृतिक उत्पाद जो है इस संवत्सर का विशेष फल होता है।
व्यापार और कृषि पे और देश की प्रगति पे इसका अगर हम संक्षेप में कहें तो क्या असर पड़ेगा इस संवत्सर में?
हाँ, व्यापार में इसकी स्थिति मध्यम, प्रारंभ में मध्यम, फिर धीरे धीरे उत्तम की तरफ भी जाती है। उत्तम मध्यम का उतार चढ़ाव रहता है और महंगाई विशेष रूप से बढ़ती है और धीरे धीरे जैसे कि आपने देखा भी इस संवत्सर से पहले महंगाई बढ़ने की पृष्ठभूमियां तैयार हैं, तो उसका परिणाम इस नव संवत्सर में हमें प्राप्त होता है कि महंगाई दिन पर दिन बढ़ेगी और जनता इससे त्रस्त रहेगी और जनता का शासन सत्ता के लोगों के प्रति रोष भी रहेगा और उनका विरोध भी होगा, जिसमें जो है विपक्षी दलों द्वारा, जनता के द्वारा महंगाई को लेकर आंदोलन भी होंगे, संघर्ष भी होंगे, ये सारी चीज़ें इस संवत्सर में होंगी।
जी।
इसलिए महंगाई इस संवत्सर का प्रमुख मुद्दा रहेगा।
राजनीतिक रूप से इसका क्या, इस संवत्सर में राजनीतिक रूप से कुछ उथल पुथल रहेगी या सामान्य स्थितियां रहेंगी देश के अंदर?
राजनीतिक रूप से प्रायः इस संवत्सर में साधारण उथल पुथल के ही योग है, बहुत विशेष नहीं, प्रायः स्थिरता ही रहेगी, चाहे वो केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो, प्रायः स्थिरता ही रहेंगी। हाँ, यह है कि विपक्षी दलों द्वारा सरकार के विरुद्ध बहुत सारे आंदोलन, बहुत सारे मोर्चे खोले जाएंगे, इसलिए विपक्षों द्वारा या कुछ जनता जनता जनार्दन के द्वारा भी सरकार के विरोध में जन आक्रोश रहेगा। कहीं कहीं किसी किसी राज्यों में हिंसा, आंदोलन, विस्फोट और इस तरह की घटनाएं भी रहेंगी, बनेंगी, बढ़ेंगी, इसमें वृद्धि होगी।
जी। नव संवत्सर में जो ग्रहों के संचार हैं, देश के बाहर भी हमारे स्थितियों पे असर डालते हैं, तो जो रशिया और यूक्रेन के बीच जो स्थितियां बनी हुई हैं, क्या ये जो ग्रहों के संचार हैं, क्या युद्ध, ये विश्व युद्ध की तरफ जाता हुआ दिख रहा है या संकेत हैं उसके?
जी, संवत्सर फल के अनुसार जो है विश्व युद्ध की योजना तो नहीं है, लेकिन ग्रहों के या राष्ट्रों या बड़े राष्ट्रों छोटे राष्ट्रों के मध्य में या कुछ एक दो बड़े राष्ट्रों के मध्य में तनावकारी स्थितियां रहेंगी और कुछ देशों के मध्य में युद्ध भी होंगे, लेकिन विश्व युद्ध की स्थितियां नहीं बनेंगी। विद युद्ध चलेंगे, दो देशों के मध्य में युद्ध चलेंगे, सत्ता के वर्चस्व की, क्षेत्र के वर्चस्व की लड़ाई चलेगी, जिसमें जनधन की हानि भी होगी, आक्रमण प्रति आक्रमण भी होंगे, लूट मार भी रहेगी और बहुत सारे सुख संसाधनों की क्षति भी होगी और हिंसा और विस्फोटक पदार्थों का विशेष प्रयोग होगा इसमें। इसलिए युद्ध की स्थितियां, संघर्ष की स्थितियां इस संवत्सर में विशेष रूप से बनी रहेंगी।
अगर हम देश की बात करें तो जो हमारी देश की सत्तर प्रतिशत आबादी वो गांवों में निवास करती है और सामान्य जनता के लिए, सामान्य जन के लिए संक्षेप में ये नववर्ष कैसा, नव संवत्सर कैसा रहेगा एक सामान्य जीवन, सामान्य व्यक्ति के लिए?
जी। जी जी जी। इस संवत्सर में जो है शनि चूँकि से राजा हैं और पूरे विश्व में और पूरे देश में भी जो है इनका विशेष प्रभाव रहेगा।
जी।
और जो है इन इस संवत्सर में इस शास्त्रानुसार शनि के राजा होने से जो है फसलों की हानि होती है। मुख्य रूप से भारत में फसलों की हानि होती है, महंगाई बढ़ती है और जनता को संक्रामक रोगों से पीड़ित भी होना पड़ता है। और विश्व में अगर देखा जाए तो विश्व में दो देशों के मध्य युद्ध की स्थितियां विशेष रूप से हैं और जिसमें इस्लामिक देश में भी जो है सत्ता परिवर्तन के योग बनते हैं और जो है वहाँ पर भी जन आंदोलन के योग बनते हैं। जनता जो है शासन के खिलाफ जाकर के आंदोलन करती है, वहाँ पर भी तरह तरह से हिंसा के योग बनते हैं।
जी जी।
और भारत में जो है विशेष रूप से वर्षा कहीं कहीं सूखा पड़ने के योग बनेंगे, विशेष रूप से देश के पश्चिम भागों में, जिसमें महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात विशेष रूप से हैं। इनमें जो है वर्षा, अल्प वर्षा या वर्षा का अभाव होने का योग बनता है, इनमें वर्षा की कमी रहेगी। लेकिन दक्षिण भारत में एक संतुलित वर्षा का योग बनता है।
जी।
दक्षिण भारत में अन्न का उत्पादन भी अच्छा रहेगा। और देश के पूर्वी भागों में भी भाद्रपद मास से विशेष रूप से वर्षा का योग बनता है। हालांकि श्रावण मास तक यानी जुलाई माह तक कहा जाए तो मानसून की गति बहुत धीमी रहेगी। मानसून प्रायः यही लगेगा कि आता हुआ दिख रहा है लेकिन वो नहीं आएगा या वो कहीं ना कहीं विचलित हो जाता है, खंडित हो जाता है। विशेष रूप से भाद्रपद मास में ही वर्षा वर्षा का योग बनेगा। श्रावण माह छुटपुट बूंदाबांदी के साथ, हल्की वर्षा के साथ ही जाएगा। प्रायः गर्मी की प्रचंडता ही रहेगी, उमस की प्रचंडता ही रहेगी। तूफान या आंधी, अंधड़, धूल, आंधी इनका योग बनेगा और गर्मी से होने वाले रोगों का प्रकोप भी बढ़ेगा। ये सब चीज़ें रहेंगी। और भाद्रपद मास से एक अच्छी वर्षा होने का योग बनता है और उस वर्षा का कुछ दुष्प्रभाव भी भारत को प्राप्त होगा, जिसमें वर्षा के में इस वर्षा से भारत के पूर्वी सीमांत प्रदेशों में या पूर्वी राज्यों में जो है विशेष जल भराव के योग भी बनते हैं, बाढ़ इत्यादि से जनधन की क्षति का योग भी बनता है, जिसमें विशेष रूप से हमारे पूर्वी राज्य जिसमें आसाम वगैरह हैं, बंगाल हैं और हमारे बिहार क्षेत्र हैं, बिहार राज्य है, इनमें जो है बाढ़ से जनधन की क्षति संभव होती है।
ग्रह राशियों के अगर किसी संवत्सर में वो अनुकूल नहीं है और उनके कुछ दुष्प्रभाव किसी देश के ऊपर या किसी भी हिस्से पे दिखाई दे रहे हैं, तो उसका कोई समाधान भी है, उसका कोई निराकरण भी, उपाय भी है कोई?
जी। जी। हाँ, शास्त्रानुसार अगर संवत्सर में कोई बहुत विकट दोष है तो राजा उसके विघ्न निवारक शांति करके उसके
तो अगर अगर हमारे देश के रूप में हम देखें कि हमारे इस संवत्सर का अगर कोई नकारात्मक हमारे देश के ऊपर कोई असर है, तो इसका निवारण कौन कर सकता है?
जी।
इसका निवारण राज्य का प्रधान कर सकता है, जनपद का प्रधान कर सकता है या देश का प्रधान कर सकता है। सभी अपने अपने जनपद के प्रधान जो होते हैं, जिसमें हम आज के समय मुख्यमंत्री कहेंगे, अगर राज्यों के मुख्यमंत्री हैं तो वो इसका समाधान कर सकते हैं और काफ़ी हद तक इसकी शांति करने पर जो है उसमें जनधन की क्षति कम रहेगी।
जी। पिछले दो सालों से देश दुनिया पूरी एक भयानक महामारी की चपेट में रही है और कोरोना ने पूरे विश्व में तबाही मचाई, तो इस संवत्सर में जो है कोरोना की क्या स्थितियां रहने वाली हैं?
जी। भारत देश के लिए तो इस संवत्सर में अच्छी स्थितियां हैं और भारत देश अपनी सूझबूझ से जो है संक्रामक व्याधियों पे काबू भी पाएगा और जनता को संक्रामक रोगों से पीड़ा भी कम प्राप्त होती है। और अगर हम भारत देश के पूरे कुंडली के आधार पर अगर हम बात करें तो स्वतंत्र भारत की जो हमारे पास कुंडली है वो वृष लग्न की है और कर्क राशि की कुंडली है। और जो हमारे संवत्सर लग्न की कुंडली है वो भी मिथुन लग्न और जो है मीन राशि की है। और भारत देश की जो कुंडली का स्वामी है यानी कि चंद्रमा, राशि स्वामी चंद्रमा है, वो जो है संवत्सर लग्न में दशम भाव में मीन राशि का होकर विराजमान है। दशम भाव में सूर्य बुध के साथ विराजमान है संवत्सर लग्न में, जो कि भारत देश के लिए एक अच्छी स्थिति पैदा करता है। और भारत देश जो है विश्व में एक अच्छे स्थान को ही प्राप्त करता है। यहाँ पर रोग रोग की स्थितियाँ भी नियंत्रित रहेंगी, बाजार भी स्थिति में सुधार के साथ आगे बढ़ेगा। यद्यपि महंगी महंगाई रहेगी, ये सारी चीज़ें रहेंगी, लेकिन फिर भी भारत का शासन नेतृत्व जो है,
मतलब दुनिया के दूसरे देशों से अगर हम इसकी तुलना करें तो हमारी स्थिति बेहतर रहेगी।
जी तुलना करें बेहतर रहेगी। बिल्कुल भारतवर्ष की स्थितियां काफ़ी बेहतर रहेंगी।
जी
हाँ, ये ज़रूर है कि भारतवर्ष के सीमांत पूर्वी और पश्चिमी सीमांत में तनाव की स्थितियां भी विद्यमान होती हैं, जिसमें विशेष रूप से पश्चिमी सीमा में जम्मू कश्मीर के क्षेत्र से लगती हुई सीमा में, पंजाब की सीमा में जो है विशेष रूप से कुछ विस्फोटक अराजक तत्वों द्वारा विस्फोटक कांड होना, हिंसा होना, इस तरह की स्थितियां बनती है जिससे सीमा पे तनाव की स्थितियां रहेंगी। लेकिन भारत का सीमा सुरक्षित रहेगी और भारत इसमें जो है अपनी सुरक्षा करने में सक्षम रहेगा और भारत की स्थिति विश्व में अच्छी रहेगी और विश्व में एक अगुआ की तरह भारत का जो है संचालन रहेगा और विश्व में भारत की स्थिति रोग नियंत्रण में भी काफ़ी सुदृढ़ रहेगी।
जी जी
और अब तक जो पिछले दो वर्षों से काफ़ी अभाव, काफ़ी कष्ट और काफ़ी संघर्षों से ये देश जो गुजर रहा था, अब इस वर्ष से वो उभरना शुरू होगा और इस वर्ष से भारत के बाज़ारों की स्थिति भी काफ़ी अच्छी रहेगी। हाँ, ये है कि शेयर बाज़ारों में उतार चढ़ाव रहेगा, महंगाई भी बढ़ेगी। लेकिन भारत सरकार के द्वारा या भारत के शासक वर्गों द्वारा जो है जनता के लिए कुछ उनके कल्याण की योजना भी चलाई जाएंगी, जिससे जनता को लाभ भी प्राप्त होगा और जनता की कुछ आर्थिक स्थितियां भी सुदृढ़ होंगी। हाँ, लेकिन मोटे तौर पर महंगाई की वजह से जनता में रोष रहेगा।
हाँ, लेकिन हम आत्मनिर्भर होंगे पहले से,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पहले से हम आत्मनिर्भर होंगे, बिल्कुल बिल्कुल आत्मनिर्भर होंगे और विश्व को भारत सलाह भी देगा, या कह सकते हैं कि विश्व में भारत की एक अच्छी सुदृढ़ स्थिति सामने आएगी।
तमाम क्षेत्रों में हम आत्मनिर्भर होंगे। इस संवत्सर को लेके आपने बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां जो है दर्शकों को बताई। आप दर्शकों को कोई इस संवत्सर पे संदेश भी अगर देना चाहें तो आप कुछ संदेश दें।
सभी के लिए नव संवत्सर शुभ हो और सभी जो है इसमें दीर्घायु और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करें और भगवान की कृपा प्राप्त करें। यही हमारी पूरे देशवासियों को और इस समाज को और सारे जगत को यही हमारी मंगल कामना है।
इस संवत्सर में कौन सी पूजा जन सामान्य के लिए, सभी के लिए शुभकारी होगी, ये दर्शकों को बताएं।
हालांकि ये बड़ा प्रश्न जो है सबको बड़ा व्यक्तिगत है और इसमें जो है सभी अपनी अपनी इच्छा अनुसार कह सकते हैं, अपनी अपने इष्ट की उपासना पूजा करें, इससे ही उनका कल्याण होगा। इसमें कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं है। तो इसलिए अपने इष्ट का ही ध्यान उपासना करें, इससे ही उनका कल्याण होगा।
आज के इस पावन पवित्र अवसर पर India Public Khabar स्टूडियो में परम पूज्य गुरु जी पधारे और हम सबके बीच में इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां हम लोगों से साझा की। आज के इस विशेष अवसर पर बस इतना ही। फिर अगले कार्यक्रम में आपसे शीघ्र मुलाकात होगी।